Hello Friends, मेरा नाम है Sandy और आप देख रहे हैं GYAAN VIGYAAN। दोस्तों, कई लोगों ने मुझसे कमेंट्स में यह पूछा था कि dormant account को एक्टिव करने में बैंक क्या चार्ज लेती है। तो दोस्तों, आज के वीडियो में हम डिटेल में जानेंगे इसी सवाल का जवाब और साथ ही जानेंगे कमेंट्स में पूछे गए डॉर्मेंट से एक्टिव अकाउंट के लिए पूछे गए और भी सवालों के जवाब। तो दोस्तों, वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा क्योंकि मैं ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोज़ लाता रहता हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, dormant account को एक्टिव कैसे करते हैं इस पर मैंने ऑलरेडी ये वीडियो बनाया है। ज़्यादा जानकारी के लिए आप मेरा ये वीडियो देख सकते हैं। आइए अब जानते हैं कि क्या बैंक किसी भी अकाउंट को डॉर्मेंट से एक्टिव करने के लिए कोई चार्ज लेती है। अकाउंट को निष्क्रिय यानी डॉर्मेंट से सक्रिय यानी एक्टिव करने में बैंक कोई चार्ज नहीं लेती है। लगभग सभी बैंकों में dormant account को एक्टिव मुफ्त में किया जाता है। आइए आप जानते हैं कि क्या dormant account में रखे हुए बैलेंस पर बैंक ब्याज देती है। dormant account में रखे हुए बैलेंस पर बैंक ब्याज देती है, लेकिन यह ब्याज खाते में क्रेडिट तब किया जाता है जब आप खाते को एक्टिव करवा लेते हैं। डॉर्मेंट रहते हुए खाते के बैलेंस पर बैंक ब्याज देता तो है, लेकिन खाते में उसको डालेगा तभी जब खाता एक्टिव हो जाएगा। अब दोस्तों, जैसे कि आपको पता है कि अकाउंट डॉर्मेंट तब होता है जब दो साल तक आप उसमें कोई भी लेन देन ना करें। अब दोस्तों, मान लें आपने खाता 2018 में खुलवाया था और 2020 तक आपने उसमें लेन देन नहीं किया, तो डॉर्मेंट के नियम जो कहते हैं कि दो साल तक अगर आपने खाते में कोई लेन देन नहीं किया तो अकाउंट डॉर्मेंट हो जाता है। तो यानी 2020 में खाता डॉर्मेंट हो जाएगा। अब 2020 से लेकर अगर आपने 2021 तक यानी एक साल तक आपने खाते को एक्टिव नहीं करवाया तो खाते में जो भी बैलेंस था वो 2020 से लेकर 21 तक में जो आपको ब्याज मिला होगा वो ब्याज आपको उस साल में ही क्रेडिट खाते में नहीं होगा। यानी कि वो ब्याज कैलकुलेट तो किया जाएगा बैंक के द्वारा, लेकिन वो आपके खाते में डाला नहीं जाएगा। वो तब डाला जाएगा जब आप खाते को एक्टिव करवाएंगे। अगर आपने 2021 में जाके अकाउंट को एक्टिव करवा लिया तो ये जो डॉर्मेंट के पीरियड का जो इंटरेस्ट है वो आपको एक्टिव करवाने के बाद आपके खाते में बैंक डालेगी। आइए अब जानते हैं कि क्या dormant account को एक्टिव करने की कोई टाइम लिमिट है। अब दोस्तों, कई लोगों ने मुझसे कमेंट्स में पूछा था कि उनके अकाउंट को डॉर्मेंट हुए पाँच साल या दस साल बीत गए हैं, तो क्या अब भी वो अपने अकाउंट को एक्टिव करवा सकते हैं? तो दोस्तों, dormant account को एक्टिव कराने की कोई समय सीमा यानी टाइम लिमिट नहीं है। आप कभी भी अपने बैंक जाकर अपने dormant account को एक्टिव करा सकते हैं। आइए अब जानते हैं कि जब बैंक में खाता डॉर्मेंट रहता है तब उस पीरियड में अगर खाते में मिनिमम बैलेंस मेंटेन ना हो तो क्या बैंक मिनिमम बैलेंस चार्ज काटती है? अब दोस्तों, कई लोगों ने मुझसे कमेंट में ये सवाल पूछा था कि जब बैंक में खाता डॉर्मेंट रहता है तब उस पीरियड में अगर खाते में मिनिमम बैलेंस मेंटेन ना हो तो क्या बैंक मिनिमम बैलेंस चार्ज काटती है? अब दोस्तों, आपको तो ये मिनिमम बैलेंस का रूल पता ही होगा कि एक मिनिमम एक बैलेंस होता है जो खाते में हमेशा मेंटेन करके रखना पड़ता है।
अगर आप वो बैलेंस मेंटेन नहीं करेंगे तो बैंक एक चार्ज काटती है, जिसे minimum balance non maintenance charge कहते हैं। इस केस में जब किसी अकाउंट में मिनिमम बैलेंस मेंटेन ना हो और वो अकाउंट डॉर्मेंट भी हो तो उस अकाउंट में डॉर्मेंट पीरियड का minimum balance non maintenance charge नहीं कटता है। पर जब अकाउंट एक्टिव हो जाएगा तो यह चार्ज बैंक के नियम के मुताबिक कटने लगेगा। यानी कि जो डॉर्मेंट का जो पीरियड होगा, जब वो एक साल के लिए डॉर्मेंट होगा, जो भी हमने पिछला एग्जाम्पल लिया कि 2018 में अकाउंट खुला, 2020 में तक कोई भी लेन देन नहीं किया गया तो अकाउंट डॉर्मेंट हो गया और 21 में जाके उसको एक्टिव कराया गया, तो 20 से लेके 21 यानी एक साल में जो बैलेंस था उस पर ब्याज तो लगना है, लेकिन वो बैलेंस अगर मान लीजिए मिनिमम बैलेंस से कम है तो उस केस में जो मिनिमम बैलेंस चार्ज है वो 20 से 21 के बीच का नहीं कटेगा। हाँ, अगर आप अकाउंट को एक्टिव करवा लेते हैं और उसके बाद भी मिनिमम बैलेंस से कम बैलेंस रखते हैं खाते में तो मिनिमम बैलेंस चार्ज कटेगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। आज के वीडियो में आपने जाना dormant account से जुड़े अपने कुछ सवालों के जवाब। उम्मीद करता हूं कि आपको आज का मेरा ये वीडियो अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर आपका इससे रिलेटेड कोई भी सवाल है तो मुझसे कमेंट करके पूछें, मैं जवाब जरूर दूंगा। और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल GYAAN VIGYAAN को, साथ ही नोटिफिकेशन बेल आइकन को जरूर दबाइएगा और ऑल पर क्लिक कीजिएगा, क्योंकि मैं ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोज़ लाता रहता हूँ। Thanks for watching.